नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम MS Excel में किसी टेबल, किसी चार्ट, किसी Object को एक Picture के रूप में कॉपी और पेस्ट करना सीखने वाले हैं। जब हम MS Excel में कोई Object तैयार करते हैं, कोई टेबल है, कोई चार्ट है, कोई पाइवट टेबल है, तो हम उसको नॉर्मल Copy Paste तो कर सकते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन में हमें अपनी टेबल को एक इमेज के रूप में, एक Picture के रूप में कॉपी और पेस्ट करना होता है। तो इसके लिए MS Excel table को कॉपी करने के लिए और पेस्ट करने के लिए एक ऑप्शन प्रोवाइड करता है, जिसका नाम होता है copy as picture. यहां पर हमने एक टेबल बनाई है, इस टेबल में हमने कुछ रिकॉर्ड्स भी फिल किए हैं। यदि हम इस टेबल को नॉर्मल कॉपी और पेस्ट करते हैं तो यह सेम टेबल हमारे सामने एक बार और आ जाती है। लेकिन यदि हमें इस टेबल को एक इमेज के रूप में, एक Picture के रूप में पेस्ट करना है तो हम किस प्रकार से कर सकते हैं। इसके लिए पहले हमने अपनी कंप्लीट टेबल को सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद होम टैब में कॉपी ऑप्शन पर आपको ड्रॉप डाउन सेलेक्ट करना है। जो कॉपी ऑप्शन होता है इसमें आपको एक ड्रॉप डाउन भी प्रोवाइड किया जाता है, आपको इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है। यहां पर एक होता है नॉर्मल कॉपी ऑप्शन और सेकंड ऑप्शन होता है copy as picture. हमें इस copy as picture ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे ही हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, हमारे सामने कॉपी Picture का एक डायलॉग बॉक्स आता है, जिसमें हमें ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही हम ओके पर क्लिक करते हैं, जो टेबल हमने सेलेक्ट करी थी वह टेबल एक Picture के रूप में कॉपी हो जाती है। अब इस कॉपी की गई टेबल को हम किसी भी लोकेशन पर, किसी भी अदर सॉफ्टवेयर में पेस्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने excel की सीट पर ही पेस्ट किया है, तो आप देख सकते हैं अब जो न्यू टेबल हमारे सामने बनकर आई है वह नॉर्मल टेबल के रूप में नहीं आई है, वह एक Picture के रूप में हमारे सामने पेस्ट हुई है। इस कॉपी की गई टेबल को, कॉपी की गई Picture को आप अदर सॉफ्टवेयर में भी पेस्ट कर सकते हैं। और अब जो पेस्ट किया जाएगा वह नॉर्मल टेबल के रूप में नहीं होगा, यह एक इमेज या एक Picture के रूप में पेस्ट किया जाएगा। यदि आपने कोई Object बनाया है, कोई टेबल बनाई है, कोई चार्ट बनाया है, कोई पाइवट टेबल बनाई है, तो उसको सिलेक्ट करने के बाद आप सिलेक्ट करें copy as picture, और जब आप उस Object को पेस्ट करेंगे तो वह नॉर्मल पेस्ट ना होकर आपके सामने एक Picture के रूप में, एक इमेज के रूप में पेस्ट होगा। और साथ ही साथ इस Object को हम किसी अदर सॉफ्टवेयर में भी पेस्ट कर सकते हैं। आज की वीडियो में हमने MS Excel में बनाए गए किसी Object को एक इमेज के रूप में, एक Picture के रूप में Copy Paste करना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।